हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद टू ऑल। I hope आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ बजट की वीडियो, Haryana Budget। ठीक है, अभी तक हमने Current Affairs और करंट स्कीम्स जो थी गवर्नमेंट की वो कर चुके हैं, और आज हम करेंगे बजट ऑफ द हरियाणा, क्योंकि बजट में बहुत सारी न्यू स्कीम्स लॉन्च करी हैं। उसमें से कुछ स्कीम्स तो मैंने आपको स्कीम्स वाले चैप्टर में करवा दी थी, प्लस आज कुछ न्यू इंस्टीट्यूशंस खुले हैं, कुछ कुछ एंड कुछ जगहों का नाम चेंज हुआ है। वो हम सारे बजट में जितनी भी अनाउंसमेंट करी गई है by mister Manohar Lal Khattar, because उन्होंने इस बार का बजट प्रेजेंट करा है, and that to the paperless budget, clear, because of the Covid reasons. So मैं आपके सामने लेकर आया हूँ बजट 2021 एंड 2022। इकोनॉमिक सर्वे में इस बार फैक्ट फिगर्स बहुत कम है, ज़्यादातर आपको बजट में दिखेंगे, बट इकोनॉमिक सर्वे को आप प्लीज़ अच्छे से एक बार पढ़ लीजिएगा, क्योंकि वो आपको मेंस में बहुत काम आने वाला है, क्योंकि उसमें बिल्कुल एनालिसिस कर कर दिया है सारा का सारा डाटा। फॉर एग्जांपल इस बार तो जो पहला चैप्टर है इकोनॉमिक सर्वे का, आउट ऑफ 8 चैप्टर्स, उसमें सारे के सारे हरियाणा से रिलेटेड आपको फैक्ट्स मिलेंगे। जितने भी हरियाणा के फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं वो आपको फर्स्ट चैप्टर में मिलेंगे। एंड कुछ चैप्टर्स में तो बहुत अच्छा डाटा दिया। फॉर एग्जाम्पल एक जगह पे दिया हुआ है कि जब हरियाणा फॉर्म हुआ था तब पर कैपिटा इनकम कितनी थी, that is the rupees 608, first November 1966। तो इस तरीके से फर्स्ट जो चैप्टर है इकोनॉमिक सर्वे का, मैं आपको सजेशन दूंगा कि फर्स्ट चैप्टर को आप बहुत अच्छे तरीके से पढ़ें, because आपको बहुत से फैक्ट्स एंड फिगर्स मिलेंगे with respect to the Haryana state. And आज की जो मेरी वीडियो होगी बजट की, इससे रिलेटेड कोई भी आपको पीडीएफ फाइल या अदर कोई भी अगर डाउट आता है तो आप हमारी O2 Academy की ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। वो आपको अब Apple Store plus Google Play दोनों पर अवेलेबल है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। प्लस आपको इसका लिंक सब्सक्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया जाएगा। इसके अलावा जो भी हमारे और कोर्सेज हैं आपको वो सारे के सारे कोर्सेज वहां पर मिल जाएंगे। And as usual again saying, अभी भी जो दिन है आप एक टेस्ट सीरीज पक्का सॉर्ट आउट कीजिए, सॉल्व कीजिए, सो that आपको अपने पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स पता लग जाएं। सो बजट, अब बजट में से जो क्वेश्चन है अभी तक 3 बार पेपर हुआ है, 2011, 2014 एंड 2019 आफ्टर द सेंसस। तो इस बार आपको पहला तो एक मैं आपको कहूंगा कि सेंसस पक्का पढ़ लीजिएगा, क्योंकि सेंसस में से आपको एक क्वेश्चन पक्का दिखेगा इस बार पेपर में। सेकंड, अभी तक जो भी बजट से क्वेश्चन आए हैं वो बिल्कुल डायरेक्ट फैक्ट्स बेस आए हैं, रेदर मैं कहूं तो फिगर बेस्ड क्वेश्चन भी आए हैं कि कितना परसेंट बजट बढ़ा है, या टोटल कितना अमाउंट ऑफ बजट आया है, या फिस्कल डेफिसिट कि सरकार की जो बोरोविंग कैपेसिटी है कि फिस्कल डेफिसिट कितना चल रहा है, कितना टारगेट था, सो आपको ये पता हो। For example Khelo India programme जो इस बार हुआ था, मैंने आपको लास्ट क्लास में पढ़ाया भी था, ट्वेल्व, ट्वेंटी पॉइंट सिक्स सेवन करोड़ रुपए इसके लिए सरकार ने दिए हैं, जो कि अभी, अभी जल्दी ही रोहतक, पंचकुला एंड कुछ लोकेशंस पे खेलो इंडिया के जो गेम्स हैं वो स्टार्ट होने वाले हैं।
क्लियर? तो आपको ये पता हो अमाउंट का भी कुछ कुछ, बिकॉज वर्स्ट केस में मैंने देखा है कि वहां पर facts based, numerical based question भी आए हैं। तो बजट को हम उस तरीके से कवर करेंगे। फर्स्ट जो टोटल आउटले आया है कि कितना खर्चा होगा वो फिगर है जो आपको याद रखनी है। जो सी फिगर आपको याद रखनी है मैं उसके आगे स्टार लगा रहा हूं, 155645 करोड़, जो कि पिछली बार से 13% ज्यादा है। तो 13% अगर कम कर लिया सी सेट तो लास्ट ईयर का बजट का आ जाएगा। तो आपको ये पता हो कि कितना बड़ा है, 13%, टोटल कितना है ये। प्लस एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑल्सो जो कि जीएस से रिलेटेड है, बट मैं आपको यहां पर भी बता रहा हूं कि जो बजट आता है, जैसे अभी 20, 21, 22, तो बजट अगर क्वेश्चन आ जाए कि बजट कितने सालों का आता है, तो बजट होगा 3 साल के लिए। एक तो होगा प्रेजेंट ईयर के लिए, एक होगा हमारा प्रीवियस ईयर के लिए, और एक होगा हमारा फ्यूचर के लिए कि भाई आने वाले साल में और क्या-क्या करेंगे। तो ये क्वेश्चन जीएस में अभी तक आ चुका है आपके प्रीलिम्स में, यूपीएससी में। तो आपको पता हो कि एक बजट 3 साल के लिए आता है, the present year, the previous year and the next year. Okay, capital expenditure इतना है कि इतना एक्सपेंडिचर खर्च करेंगे, कोई जरूरत नहीं याद करने की। Revenue expenditure, revenue deficit, debt liability, कितनी डेट है याद करने की जरूरत नहीं है, बट ये आपको पता हो कि 3.83 जो है वो फिस्कल डेफिसिट दिया गया है in the budgetary year 2021-2022। Revenue deficit जो है वो 2.32 है, ये आपको पता हो। प्लस इफेक्टिव 1.67, ये आपको पता हो। इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है? रेवेन्यू डेफिसिट में से वो ग्रांट्स को माइनस कर दो जो कि एसेट्स बनाने के लिए स्टेट यूज कर रही है, ठीक है। रेवेन्यू डेफिसिट क्या होता है कि हर रोज का सरकार कितना खर्चा मेंटेन कर पा रही है, क्लियर, कितना उसके पास इनपुट आ रहा है और कितना आउटपुट उसको कैसे मेंटेन कर रही है। जैसे मेरे पास कोई तनख्वाह आ रही है तो मुझे कुछ खर्चा भी कर रहा हूं डेली, तो हर रोज की रोज मैं उसे कैसे बैलेंस कर रहा हूं। फॉर एग्जांपल मेरे पास पैसे तो 10,000 पे आ रहे हैं, खर्चा मैं 20,000 का कर रहा हूं, तो 10,000 पे मुझे बोरो करने पड़ेंगे, तो जितनी बोरोइंग बढ़ेंगी that is called fiscal deficit. जितनी मेरी बोरोइंग बढ़ेंगी क्वाइट ऑब्वियस है सरकार के ऊपर उतना डेट बढ़ता जाएगा। इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट क्या है? अगर रेवेन्यू डेफिसिट में से मैं वो वाले ग्रांट्स माइनस कर दूं जो कि स्टेट्स एसेट बनाने के लिए यूज करते हैं, that is known as effective revenue deficit. Clear? ये पहले term as usual as it is UPSC prelims में आ चुकी है, ठीक है। तो इसके लास्ट में मैंने कुछ इनकी डेफिनेशंस भी जोड़ी हैं, वो आप पढ़ सकते हैं, पर आपको ये पता हो कि कितना है 2.32, 3.83, 1.67। ओके, बजट 6 स्टेजेस से पास होता है। ये पॉलिटी का एक पार्ट है, रिवाइज करवा रहा हूं। पहले प्रेजेंटेशन होती है बजट की, उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट जनरल डिस्कशन जाती है, डिस्कशन के बाद ये जो 24 डिपार्टमेंटल कमेटीज हैं, डिफरेंट डिफरेंट कमेटीज के पास डिस्कस करने के लिए जाएगा। उसके बाद हर उस पे वोटिंग पे जो डिमांड्स, जो ग्रांट्स हैं उन पर वोटिंग होगी। एंड उसके बाद होगा अप्रोप्रिएशन बिल, मतलब कि जो पैसा खर्च करना है सरकार को यहां से, ठीक है, तो वो होगा that is called as appropriation bill.
ठीक है। And last is the finance bill, जो टैक्सेशन लगाकर सरकार के पास कितना खर्चा आएगा, टैक्सेशन में भी the direct, में भी the indirect. Indirect tax से पैसा आ सकता है, डायरेक्ट टैक्स से भी आ सकता है। अब इनडायरेक्ट टैक्स जो है उनको तो सबको मिलाकर क्या बना दिया गया है, GST, goods and services tax. तो ये छह बजट के हमारे पास स्टेजेस हैं। प्लस यहीं से मैं आपको एक क्वेश्चन बता देता हूं यूपीएससी प्रीलिम्स के लिए, ये पूछा जा चुका है कि अगर बजट पास नहीं हुआ लेजिस्लेटिव असेंबली में, मान लो हरियाणा की विधानसभा में बजट पास नहीं होता है तो क्या होगा? तो चीफ मिनिस्टर को रिजाइन देना पड़ेगा, बिकॉज असेंबली में कौन बैठा है? जिसकी सरकार है। अगर उनकी सरकार खुद ही बिल को पास नहीं कर पाई तो that means no confidence motion हो जाएगा और सरकार चली जाएगी। क्लियर? नाउ इस बार का जो हरियाणा का बजट था उसका फोकस था फाइव एस। ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, कौन कौन से एस थे? पहला था शिक्षा का, सेकंड था स्वास्थ्य का, थर्ड था सुरक्षा का, सिक्योरिटी, फोर्थ क्या था स्वावलंबन, सेल्फ रिलायंस का, फिफ्थ क्या था स्वाभिमान, सेल्फ रिस्पेक्ट का। तो इस बार का जो बजट था हमारा वो पांच एस पे फोकस था, जिसका वो थे education, health, security, self reliance and the self respect. ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कौन कौन से एस, या फिर पूछा जा सकता है which of the following is not covered या is not the main focus of budget 2021-2022 of the Haryana state. Clear? Now comes to the all the facts, figures and numerical figures. अब ये सबको पता होगा कि सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट कौन कर रहा है? प्राइमरी सेक्टर सबसे ज्यादा, बट सर्विस सेक्टर जो होता है, टर्शरी सेक्टर, वो सबसे ज्यादा जो होता है जिसकी ग्रोथ होती है या फिर वो नंबर वन पर रहता है हरदम। तो इन 2021 जो last year the contribution of primary sector was 19.1, secondary 30, tertiary is 50.9। Manufacturing servicing sector जो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है वो सबसे ज्यादा होगा। जो रॉ मटेरियल प्रोवाइड कर रहा है द प्राइमरी वन, ठीक है, तो दे तो सबसे ज्यादा प्राइमरी प्राइमरी देता है, बट कंट्रीब्यूशन टाइप में सबसे ज्यादा किसकी आएगी? टर्शियरी की आती है, that is the service sector. Okay, ये क्वेश्चन आप मेरे से लिखवा लीजिए, पक्का आपके पेपर में ये आपको दिखेगा कि इस बार हरियाणा गवर्नमेंट ने 8585 फिगर बहुत आराम से याद हो रही है, 8585, दो बार 8585 करोड़ रुपए का एक रिजर्व फंड रखा है जिसको यूज करा जाएगा for multi sectoral development initiatives. ठीक है, डेवलपमेंट करने के लिए, कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर मेंटेन करने के लिए, बनाने के लिए एक स्पेशल फंड रखा गया है 8585 करोड़ रुपए का। तो ये फिगर आपको डायरेक्ट याद हो।
Next third point, budget reflects the government firm commitment to boost investment in agriculture, rural development, health, education for comprehensive socio economic growth of the state. अब बजट में क्या आता है? सारी की सारी वो चीजें आती हैं जो सरकार इन्वेस्टमेंट के लिए सोच रही है आने वाले टाइम में in the agriculture, rural development, health and education. Education से आपको पता होगा इसका पहले नाम था HRD ministry. Now comes the fourth point, the growth of 62.53% at the current price, जो अभी करंट चल रहा है, and the constant price from this to this. ठीक है, कांस्टेंट प्राइस और करंट प्राइस जो अभी चल रहा है, एंड कांस्टेंट प्राइस किसका लेते हैं हम? 2012। क्लियर? नाउ फिफ्थ, मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना, it is simplified to get the benefit of this scheme before the marriage on or on the wedding day. या तो भाई शादी वाले दिन और या फिर आप उससे पहले भी आप मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना का बेनिफिट क्लेम कर सकते हैं। Okay, next is the sixth point one. Chief minister ji ने एक मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान अभियान चलाया है। हमने राशन कार्ड्स में किया था पिंक कलर, ठीक है, येलो कलर किसके लिए किया था? एसबीपीएल या सेंट्रल बीपीएल के लिए। तो यहां पर मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार योजना है जो पुअरेस्ट के 1 लाख फैमिलीज हैं उनके लिए है। दिस अभियान विल वेरीफाई डाटा फ्रॉम, मैंने बताया था हर स्कीम के लिए हमारे पास क्या आ गया है, 8 डिजिट्स का परिवार पहचान पत्र, and identify the poorest one, ये इससे पुअरेस्ट फैमिलीज को ढूंढेंगे। एंड उनके बाद अंत्योदय का मतलब क्या होता है? इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट, उनकी इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट के लिए काम करेंगे। क्लियर? सेवेंथ पॉइंट, मुख्यमंत्री परिवार समृद्धि योजना, the objective is to provide financial assistance of 6000 annually to the families having income of 180 lakh per annum, एक लाख अस्सी हजार per annum, and total holding of land of 5 एकड़ per family and having a पहचान पत्र आईडी। ये पहचान पत्र आईडी तो सबके साथ कनेक्ट कर दिया हरियाणा गवर्नमेंट ने। ऑल दो अभी कुछ दिन पहले राइट टू प्रिवेसी को ये वायलेट कर रही है, इसके लिए आर्टिकल भी आया इंडियन एक्सप्रेस में, मैंने आपको कहा था पक्का पढ़िएगा। अब यहां पर है कि जिसको 6000 रुपए असिस्टेंस दी जाएगी, जिसके पास 180 लाख पर एनम जिसकी इनकम है, या जो लैंड होल्डिंग है वो अप टू 5 एकड़ है, उनको ये दिया जाएगा। Eighth point, Haryana government will provide subsidy of 7000 per acre incentive for the farmers for crop diversification. ये हमने करंट अफेयर वाले पार्ट में किया था कि पैडी जिसको बहुत पानी चाहिए उससे हटाने के लिए, उससे दूर करने के लिए लेस वाटर वाली क्रॉप्स को जाने के लिए क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन का काम चल रहा है, जिसमें 7000 पर एकड़ आपको इंसेंटिव मिलेगा। और जो टारगेट क्या है, to reduce the area under cultivation by 2 lakh एकड़ during 2021-2022। नाइन्थ पॉइंट, गवर्नमेंट ने एस्टैब्लिश करा है एक India international horticulture market Gannaur में, सोनीपत डिस्ट्रिक्ट में। क्लियर?
ये याद हो आपको, ये इंडो इसराइल के पांच प्रोजेक्ट थे, मैंने आपको Current Affairs में कराया था कि पांच हैं, चार ऑलरेडी थे, हॉर्टिकल्चर का अब आ गया। सब्सिडी जो है फ्रूट ऑर्चर्ड्स के लिए, ऑर्चर्ड्स कहां पे होते हैं? खाली ठंडे इलाके में, for example the Sikkim, for example Himachal Pradesh में सेब देखते हो आप, अरुणाचल प्रदेश, वो इंक्रीज कर दी है 16,000 से 20,000 पर एकड़ for mango, guava and the citrus crops. Citrus कौन से? नींबू हो गया आपके पास, एलोवेरा हो गया आपके पास, ये सब क्या है? ग्रेप्स हो गया आपके पास, the citrus crops, जिसके लिए कौन सा क्लाइमेट चाहिए? Mediterranean type of climate. Clear? Now the 11th point, Haryana State Agriculture Marketing Board is going to develop commodity specific market such as apple market, कहां पर? पिंजौर, कर चुके हैं पहले Current Affair में, रिवाइज कर रहे हैं। Flower market Gurugram, masala market Sarsa, Sarsa Sonipat वाला। नेक्स्ट, यहां पर ये हम Current Affairs में कर चुके हैं, अटल किसान मजदूर कैंटीन, जिसमें यहां पर 10 रुपए में क्या होगा? सब्सिडाइज मील्स मिलेंगी। ये हमने Current Affair वाले चैप्टर में, इसमें लेक्चर में किया था। थर्टींथ, पर कैपिटा जो मिल्क अवेलेबिलिटी है वो अब कित-, कितनी हो चुकी है? 1142 gram against the national average of 394। कहां 394 और कहां 1142? पंजाब नंबर 1 पर चल रहा है अभी, हरियाणा नंबर 2 पर चल रहा है। नेक्स्ट इज 14 पॉइंट, जो गोट ब्रीडिंग सेंटर है वो स्टैब्लिश किया गया है at the Loharu Bhiwani. Bhiwani the capital of boxers, boxers capital, जहां से सारे बॉक्सिंग का पावर हाउस है। 15 पॉइंट, गवर्नमेंट ने बायो सेफ्टी लैब जो है विद रैपिड आरटीपीसीआर डायग्नोस्टिक्स के लिए खोली है। कहां कहां पर? हिसार में, सोनीपत में और पंचकुला में। तीनों डिस्ट्रिक्ट याद हो, हिसार, पंचकुला एंड द सोनीपत, जहां पर बेटर डायग्नोस्टिक सर्विसेज मिलेंगी। ओके, यहां पर एक मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक हब भी खोला गया है, triple P, that means public private partnership के साथ खोला गया है। It is the largest logistic hub in North India over this, कहां पर? नारनौल में। ये पैसेज तो शायद ना पूछें कि 4000 करोड़ के साथ, बट ये पूछा जा सकता है कि कहां पर खुली है, नारनौल में। Seventeenth one, Haryana has been declared second best in the state in terms of energy conservation and even first in the DBT, Direct Benefit Transfer Scheme, that too Kurukshetra stands number 1. Okay, now that's 18th point. Government has selected Panchkula, Panchkula को select किया गया है for green और solar city for meeting its 20% energy from solar resources. जो टारगेट है हरियाणा गवर्नमेंट का 20% का फ्रॉम ग्रीन रिसोर्सेज, उसके लिए पंचकुला डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट किया गया है। 19th, Pinjore, direct, direct fact based question है, मैंने ये पूरा का पूरा उनकी जो भी पूरी स्पीच थी उससे निकाल के ये पॉइंट लेकर आया हूं। पंचकुला और गुरुग्राम को फिल्म शूटिंग हब्स के लिए सिलेक्ट किया गया है। Then पंचकुला और हिसार को यहां पर स्मार्ट और इंक्लूसिव सिटी के लिए खोला गया है। पंचकुला गुरुग्राम फिल्म शूटिंग के लिए एंड फिल्म शूटिंग के लिए and Hisar and Panchkula for the smart and inclusive cities के लिए।
ओके, जो चरखी दादरी की म्यूनिसिपल काउंसिल है उसको फर्स्ट रैंक मिला है यहाँ पर in the fastest mover cities में, जिसकी 50,000 से 1 लाख के बीच में पॉपुलेशन है। एंड चरखी दादरी ही पहली है जहां पर 100% वैक्सीनेशन हुआ है हरियाणा में। Current Affairs में 22 Swachh Survekshan 22 conducted by Union Ministry of Housing and Urban Welfare. चार अर्बन लोकल बॉडीज हैं, करनाल, रोहतक, पंचकुला और गुरुग्राम। इन सबको बेस्ट परफॉर्मिंग यहां पर सिलेक्ट किया गया है among the categories of population from 1 lakh to the 10 lakh. इस तन, इस वाले पॉपुलेशन में यहां पर करनाल, रोहतक, पंचकुला और गुरुग्राम को सिलेक्ट कर रहा है। ओके, 22 पॉइंट यहां पर हरियाणा को जो यहां पर सिलेक्ट किया गया है गंदगी मुक्त भारत, जो मैक्सिमम ओडीएफ प्लस विलेजेस हैं, ठीक है। फर्स्ट ओडीएफ प्लस स्टेट क्या था? Open defecation free, Sikkim, the one and only organic state. Clear? Next is twenty third point. Government ने कुछ फोर्ट्स हैं जैसे कि लोहारू का फोर्ट है भिवानी, टिगराना बहुत फेमस हड़प्पन साइट है भिवानी में, इसके बाद करणकोट भाटू में फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट में जहां पर कुनाल नाम की साइट भी है, रानी की छतरी बल्लभगढ़ में, ठीक है। उसके बाद टॉम कॉम्प्लेक्स ताउरू में एंड चूहीमल की छतरी नूह डिस्ट्रिक्ट में। नूह डिस्ट्रिक्ट कौन सी है? Southern most district of Haryana. Qila Zafargarh Jind district के लिए, कैथल फोर्ट, इनको सबको क्या किया है? प्रोटेक्टेड साइट का टैग मिला है under Punjab ancient historical monument act 1964 में। ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है because Harappan site से भी क्वेश्चन आते हैं, प्लस इस साइट से भी आपको क्वेश्चन दिख सकता है। Next, distress ration token scheme, ये मैंने आपको Current Affairs वाले वीडियो में भी करवाया था, जिसमें 5 केजी वीट प्लस 1 केजी पल्स मिला जाएगा। सेम लाइन पर क्वेश्चन आप 2011 के पेपर में देख सकते हैं, जहां पर डायरेक्ट पल्सेस की जगह यहां पर कुछ और राइस, राइस को रखा गया था, यहां पर वीट और पल्सेस है, वहां पर वीट और राइस को रखा गया। तो डिस्ट्रेस राशन टोकन स्कीम आपको पता हो। गवर्नमेंट ने एक इनिशिएट लिया है म्यूजियम के लिए और pre Harappan site, pre Harappan site Haryana में एक है कुनाल, ठीक है, वो कहां पर? फतेहाबाद में, जहां पर एक स्पेशल तरह का कल्चर है known as Hakra culture, H A K R A, Hakra culture. अब हिसार से लेकर रेवाड़ी तक की जो रोड है उसको नेशनल हाईवे डिक्लेयर कर दिया गया है। एच आर, एच आर से हरियाणा, हिसार से रेवाड़ी, इसको नेशनल हाईवे का टैग मिल गया है। इसके बाद नेक्स्ट है, जितने भी 5 लाख से ज्यादा के जो भी डेवलपमेंट वर्क्स हैं वो सारे ई टेंडर प्रोसेस से जाएंगे, सो that एक स्टेट में ट्रांसपेरेंसी बनी रहे। Clear? Most important herbal forest जो है डेवलप किया गया है मोरनी हिल्स में, पतंजलि योगा पीठ के टेक्निकल सपोर्ट से। मोरनी हिल्स पंचकुला में जगह है जहां पर हरियाणा की हाईएस्ट पीक है करोहो पीक।
ओके, ग्वालड़ा पानीपत में जो विलेज है उसको पचास पाँच सौ एकड़ जो है लैंड दी गई है सीएसआर के थ्रू, जहां पर प्लांटेशन होगी। सीएसआर क्या होता है? कॉर्पोरेट सोसाइटी, ठीक है। यहां पर कॉर्पोरेट जो कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट सेक्टर है यहां पर, उनको यहां पर two percent of their annual outcomes जो उनके पास बेनिफिट आ रहा है, टोटल इनके पास टर्नओवर जो है उनकी two percent of the turnover उनको सीएसआर एक्टिविटीज में लगाना पड़ेगा, सोशल एक्टिविटीज में देने पड़ेंगे। तो यहाँ प्लांटेशन के लिए ग्वालड़ा जो पानीपत में है वहां पर 500 एकड़ लैंड पंचायत को दिया गया है। Next one, one inspection certification centre खुला है कन्हेली रोहतक में। इसके अलावा दूसरे खुले हैं इंस्पेक्शन और सर्टिफिकेशन, इंस्पेक्शन के लिए खुला है Ambala, Karnal, Hisar, Rewari, Faridabad, Gurugram. Not that much important for the यहाँ पर examination point of view, but ये बजट की एक स्पीच में था तो I have mentioned here. Okay, next is government ने एक जन सहायक ऐप खोली है, एक one stop cell phone based solution for all government schemes. जितनी भी गवर्नमेंट की स्कीम्स हैं, इमरजेंसी सर्विसेज हैं, गवर्नमेंट के बेनिफिट्स हैं, उसके लिए आपके पास जन सहायक ऐप है। नाम से पता लग रहा है, जन लोगों की सहायक हेल्प करने के लिए ऐप खुली है। ये इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। तीन नए यहां पर आईटीआई खोले गए हैं, फरीदाबाद, सिकरोना, इंद्री, करनाल, जीवन नगर, सिरसा में। सिकरोना, फरीदाबाद, इंद्री, करनाल, जीवन सागर, सिरसा में। अब ये तो आप बहुत न्यूज में देख ही रहे होंगे, जिसका अभी कैंपस असली में पलवल में है। यहाँ पर Vishwakarma skill university establish as the signature project of the government in one of the kind institution in the country. Skill development के लिए ये यूनिवर्सिटी खोली है, जिसका कैंपस अभी पलवल में है, ठीक है, और कैंपस सॉरी अभी गुरुग्राम में है, बट ओरिजिनली कहां पर है ये? पलवल में। Okay, next is S E Z, इस पे ये है special education zone, special economic zone नहीं है। स्पेशल इकोनॉमिक जोन 2006 में आए थे, 2011 का HCS का प्रीलिम्स, उसमें ये डायरेक्ट क्वेश्चन आया था। क्लियर, HCS में ये क्वेश्चन आया था कि कब एसईजेड हरियाणा में अडॉप्ट किया गया, 2005 में आया था, 2006 में हरियाणा में आया। यहाँ पर स्पेशल एजुकेशन जोन है जिसके लिए स्पेशल फंड दिया गया है, एंड एक फंड का नाम है जेंडर इंक्लूजन फंड, जो कि higher financial assistance to the girls students in SEZ, girls student की हेल्प करने के लिए ये बनाया गया है। उसके बाद government has taken initiative with the aim to enhance conceptual understanding for student from classes three to eight under Saksham Haryana programme. तीन से आठ साल के बच्चों के लिए हरियाणा प्रोग्राम, सक्षम हरियाणा प्रोग्राम स्टार्ट करा गया है। क्लियर, सो that उनकी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग और हो जाए एजुकेशन की। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चार रिहेबिलिटेशन सेंटर हरियाणा में खोले गए हैं for the purpose of scientific training, sports injury treatment and speedy recovery. आपको पता है स्पोर्ट्स में हरियाणा से ऊपर कोई अभी तक स्टेट नहीं है, सबसे ज्यादा ओलंपिक्स में 31 कॉन्टिजेंट हरियाणा की तरफ से गया। यहां पर स्टेट रिहेबिलिटेशन सेंटर खोला गया है पंचकुला में, और उसके डिविजनल सेंटर है रोहतक, गुरुग्राम, करनाल और हिसार में। मेन कहां पर खोला गया है? पंचकुला में।
Okay, Haryana government is proposing of establishing a university of health science जो है करनाल में, उसको नेम कर दिया है Pandit Deendayal Upadhyay health science university. Pandit Deendayal Upadhyay जिसका नाम है university of health science. Atal Bihari government college is being establish at Faridabad, नया खोल दिया गया है अटल बिहारी जी के नाम पर। क्लियर। सुषमा स्वराज जी के नाम पर जैसे बस स्टैंड का नाम रख दिया गया है जो अंबाला का है, new bus stand, because Sushma Swaraj ji belongs to this. National financial management institute है फरीदाबाद, उसका नाम अरुण जेटली जी के नाम पर रख दिया है। Clear. State is being establish Ayurveda institution कहां पर? पंचकुला के अंदर कर रहा है। सेक्स रेशियो जो कि बहुत ही कम थी, जिसके लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्टार्ट किया गया था 22 जनवरी 2015 को माधुरी दीक्षित जी ने, उसके लिए अब आपको देखा होगा कि कितना इंप्रूवमेंट हुआ है 2011 के सेंसस से लेकर 2021 का सेंसस जो अभी आने वाला है, 922 सेक्स रेशियो हो गई है। इवन सिरसा तो नेशनल एवरेज के अराउंड 948 के अराउंड पहुंच चुका है। मुख्यमंत्री मुफ्त इलाज योजना जिसमें एक्सरेज हो गया, लेबोरेटरी टेस्ट हो गए, सर्जरीज हो गए, ओपीडी की सर्विस हो गई, ये सब मिला जाएगा free of cost in the general public, for the general public. ठीक है, इसके लिए हरियाणा ने प्रपोज किए हैं कि हजार जो है हेल्थ वेलनेस सेंटर खोले गए हैं to take holistic approach towards the wellbeing of the community. इसके अलावा पंचकुला पॉइंट हमने कर लिया है। The government is committed to providing water at each tail of southern Haryana. Southern Haryana का मतलब है जहां पर अरावलीज है, नदर्न हरियाणा में शिवालिक्स है, सदर्न हरियाणा में अरावलीज है, ईस्ट में हमारे पास यमुना है, वेस्ट में हमारे पास घग्गर है, नॉर्थ में Shivaliks, north most district Yamunanagar, south में Aravallis, south southern most district Nuh, east में Yamuna, east most district Yamunanagar, और sorry not the Yamunanagar, okay. And यहां पर हमारे पास वेस्ट आ गया, वेस्टर्न मोस्ट, यहां पर ईस्ट जो नॉर्दर्न मोस्ट था स्टेट, मेरे से गलती होगी, Shivaliks that is called the Panchkula, southern most states is the Mewat और नूह, ईस्टर्न मोस्ट जहां से यमुना आ रही है, eastern most states Yamunanagar, western most Ghaggar वाला part, western most is the Chautala ji का गांव सिरसा। क्लियर, सिरसा। तो नॉर्थ मोस्ट आपको याद रखना है Panchkula, south is Nuh, eastern is Yamunanagar, western is Sirsa. ठीक है, तो यहां पर लिफ्ट इरिगेशन सिस्टम बढ़ाया गया है, कहां कहां पे? ये चरखी दादरी, भिवानी, रेवाड़ी। क्लियर। नाउ सरकार ने अगले जो दो साल हैं वो वाटर बायनियल ईयर्स किए हैं, so that they can focus on conservation, management and the recycling of the water. अब गवर्नमेंट ने कुछ डैम्स भी बनाए हैं यहाँ पे, Renuka dam, Lakshmar Vyasi dam, Yamuna river river पर for getting water supply from the Yamunanagar and its tributary Giri and Tons, not that much important.
Target has been fixed to use 25% treated waste water by 2022। जो वेस्ट वाटर है उसका 25% यूज करना है। लास्ट इज द महाग्राम योजना, जिसमें 135 लीटर पर कैपिटा पर डे यहां पर दिया जाएगा for the sewerage system and installation of sewerage new treatment plants. Last में a goat breeding centre would be establish at Laharu Loharu. Totally fact based question है ये। ओके, नाउ ये था सारा का सारा जो बजट में अभी तक आया है हमारे पास। अब इसके अलावा ये सब आप खुद पढ़ लीजिएगा, ये खाली आपके प्रीलिम्स के लिए मैंने जोड़ा है फॉर द इको पार्ट कि एक्सपेंडिचर दो तरह का होता है, कैपिटल और रेवेन्यू। पहले आता था प्लान और नॉन प्लान, बट जब से नीति आयोग आया है तो 2017 से जो पंचवर्षीय योजना थी खत्म हो चुकी है। अब कैपिटल में क्या आ रहा है, कैपिटल एक्सपेंडिचर में जो लॉन्ग टर्म एसेट्स जो सरकार ने बनाए हैं, ठीक है, डेट गिवन जो डेट दे रखा है स्टेट्स को, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जो पैसे हैं, रीपेमेंट ऑफ लोन, ठीक है, ओनली प्रिंसिपल किसी को वापस देना था, बट जब किसी को वापस देते हैं हम पैसे उधार लेते हैं तो प्रिंसिपल देते हैं और इंटरेस्ट देते हैं, तो उसका प्रिंसिपल कहां पर आएगा, रीपेमेंट ऑफ लोन कैपिटल वाले पार्ट में। डिफेंस इक्विपमेंट के लिए जो खर्चा हो रहा है, या फिर स्टेट गवर्नमेंट का जो है जो, जो हम पैसे दे रहे हैं वो वाला। रेवेन्यू पार्ट में हरदम शॉर्ट टर्म आएंगे, ठीक है, जो लॉन्ग टर्म होगा हरदम एसेट क्रिएशन के लिए होगा। मान लो कोविड के लिए हॉस्पिटल बनाने थे, स्कूल बनाने थे, ठीक है, तो यहां पर मेंटेनेंस के लिए जो इंटरेस्ट था यहां पर आ गया प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट वाला। सब्सिडीज दे रही है सरकार, या जो डिफेंस की इनकी लगातार जो तनख्वाह दे रही है यहां पर, वो सारी रेवेन्यू पार्ट में आ गई, या फिर जो स्टेट्स को ग्रांट दे रहे हैं या जो पेंशन दे रहे हैं हम सब, ठीक है। अब रिसीट वाला पार्ट भी सेम कैपिटल में आ गया और एक इसमें आ गया हमारे पास रेवेन्यू वाले पार्ट में आ गया। कैपिटल में क्या है, लाइबिलिटी, जो लाइबिलिटी बनी हुई है भाई हमारी, ठीक है, डेट दे रहे हो आप, यहां पर पैसा आ रहा है, ग्रांट्स आईएमएफ से पैसा आ रहा है, बोरोइंग कर रहे हैं, कुछ कंपनीज को हमने प्राइवेटाइज कर दिया, disinvestment, small saving fund, government अपनी बॉन्ड्स निकाल देती है पैसे लेने के लिए, ठीक है। लोन रिकवरी, जब आप लोन ले रहे हैं तो उसका प्रिंसिपल वाला पार्ट आपके पास आएगा, प्रोविडेंट फंड से जो पैसा आ रहा है वो आपके पास आएगा। रेवेन्यू, रेवेन्यू पार्ट दो तरह से आता है, टैक्सेशन से, टैक्सेशन में भी डायरेक्ट और द इनडायरेक्ट टैक्सेशन, ठीक है। टैक्स सोर्सेज कौन से हो सकते हैं, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। डायरेक्ट हो गए income tax, wealth tax, corporate tax. इस बार अगर जनरल बजट करें यूनियन लेवल का तो नंबर वन पे क्या है यहां आपके पास, कॉर्पोरेट टैक्स, नंबर टू पे जीएसटी, ठीक है, कस्टम ड्यूटी। अब ये इनडायरेक्ट टैक्स जो है ये सारे के सारे मिलकर क्या हो गए हैं, जीएसटी। जीएसटी सॉरी नंबर वन पे है, नेक्स्ट सेकंड पे है कॉर्पोरेटिव टैक्स।
अब नॉन टैक्स रेवेन्यू कौन से हैं जिससे पैसा आ सकता है सरकार के पास? Interest and dividend from the investment, कोई इन्वेस्टमेंट करी थी उससे इंटरेस्ट डिविडेंड आ रहे हैं, ठीक है। सर्विसेज हो गई, योजना, कुरुक्षेत्रा, न्यूज़पेपर जिसमें एड्स आती हैं उससे जो पैसा आ रहा है, ग्रांट्स जो हमें मिल रहे हैं या जो प्रॉफिट आ रही है हमारी कंपनीज हैं उससे जो पीएसयू से पैसा आ रहा है, ठीक है। ये कुछ टर्म है। फिस्कल डेफिसिट, टोटल खर्चा माइनस टोटल रिसीट, एक्सेप्ट जो पैसा आ रहा है बोरोइंग वाला पैसा नहीं, that is called fiscal deficit. Revenue deficit, revenue expenditure minus revenue receipt. Primary deficit जो बचाता है हर रोज सरकार कितना खर्चा मेंटेन कर सकती है। भाई मेरे पास कुछ आया, मुझे कुछ लाइट का खर्चा देना था, कुछ एसी का खर्चा देना था, कुछ सर्वेंट को खर्चा देना था, भाई जितनी तनख्वाह आ रही है वो हर रोज की मेंटेन कर पा रही है, इससे सरकार का पता लगता है कि सरकार हर रोज किस तरीके से मेंटेन कर रही है। तो total expenditure minus total receipt. But जो पैसा आपके पास आ रहा है उसमें आप बोरोइंग नहीं काउंट करोगे क्योंकि तो आपने एक्स्ट्रा बोरो किए हैं। एक्सपेंडिचर, इंटरेस्ट पेमेंट, भाई जो आपने इंटरेस्ट किसी का देना था पहले से उधार, वो आप इसमें नहीं जोड़ोगे, that is called primary deficit. But सरकार कहती है कि भाई कुछ पैसा तो हम स्टेट को कैपिटल बनाने के लिए भी देते हैं, स्टेट को पैसा भेज दिया कि भाई तुम ये स्कूल बना लो, कुछ कर लो, that is called effective revenue deficit. So ये था हमारा बजट वाला टॉपिक। इसमें से हमारे सारे के सारे इफेक्ट्स हो गए हैं, न्यूमेरिकल वैल्यूज हो गई हैं, स्कीम्स हो गई हैं, प्लस थोड़ा सा मैंने जीएस के लिए आपके इकोनॉमिक्स के लिए ये सारी डेफिनेशंस भी दे दी हैं, सो डैट आप एक ही जगह पे इसको रिवाइज कर लीजिए। So this is all from my side as far as the budget of Haryana is concerned. With these words I am signing off my today's lecture. जय हिंद टू ऑल, टेक केयर।